Hello guys, welcome to Merit Seekers. In this video we will discuss about the basic concept of integration. Integration में क्या-क्या बेसिक कॉन्सेप्ट यूज़ हो सकता है, क्या-क्या बेसिक कॉन्सेप्ट हमें नीड पड़ेगी, उस सब के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले Integration को समझने से पहले हमें पता होना चाहिए कि what is the meaning of differentiation, क्योंकि Integration के अंदर डिफरेंशिएशन का बहुत बड़ा रोल होने वाला है, या आप कह सकते हो कि डिफरेंशिएशन पे ही डिपेंड है सारा का सारा Integration. हर क्वेश्चन के अंदर, हर कॉन्सेप्ट के अंदर कहीं ना कहीं डिफरेंशिएशन जरूर लगेगा। तो सबसे पहले Integration स्टार्ट करने से पहले आपको क्या ध्यान रखना है, आपकी जो बेसिक नॉलेज ऑफ डिफरेंशिएशन है वो पूरी की पूरी अच्छे से प्रिपेयर होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको डिफरेंशिएशन के बारे में बताऊंगा कि डिफरेंशिएशन एक्चुअल में होता क्या है, कैसे कैसे आप क्वेश्चन के अंदर अप्लाई करोगे, कैसे कैसे डिफरेंट क्वेश्चंस के अंदर अप्लाई करोगे। देखो, सबसे पहला बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ रूल है डिफरेंशिएशन का, कि डिफरेंशिएशन का नोटेशन सबसे पहले क्या है, d by d x. D by d x किसकी नोटेशन है, डिफरेंशिएशन की। और what is the meaning of x here, कि किस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएशन कर रहे हो, यानी कि जिस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में हो रहा है, फंक्शन हमारा एक्स वेरिएबल के अंदर है और हमें एक्स में ही डिफरेंशिएशन करना है, that means यहाँ पे एक्स लग जाएगा। वाई में दे रखा है, वाई के रिस्पेक्ट में करना है तो एक्स लग जाएगा, बट फंक्शन अगर वाई में है, डिफरेंशिएशन एक्स में करना है तब भी एक्स लग जाएगा। मीन्स एक्स का यहाँ पे बेसिक सा मीनिंग क्या है कि जिसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो रहा है, जिस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में। देखो कैसे, सबसे पहला और बेसिक जो हमारा फॉर्मूला यूज होने वाला है that is x raise to power n. किसी भी वेरिएबल की पावर अगर आपके पास पड़ी है तो डिफरेंशिएशन कैसे होता है, पावर आपके पास आगे आ जाती है और एक पावर क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो differentiation of x raise to power n क्या हो गया, एन पावर आगे आ गई और एक पावर क्या हो गई, कम हो गई। इसका एग्जाम्पल समझते हैं। देखो एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जैसे मान लो मैंने एक एग्जाम्पल लिखा यहाँ पे, differentiation of differentiation of x raise to power something nine. तो x raise to power nine का डिफरेंशिएशन क्या होगा with respect to x, power को आगे ले आओ और एक पावर क्या कर दो, कम कर दो, तो nine x raise to power eight is the differentiation of x raise to power nine. तो ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। अब यहाँ पे ये हमारा सबसे पहला जनरल फॉर्मूला है जो डिफरेंशिएशन के अंदर यूज होने वाला है, ठीक है। Integration के अंदर भी हम डिफरेंशिएशन का बहुत यूज करने वाले हैं। तो देखो कुछ एक बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, छः या सात कॉन्सेप्ट हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, और मैं सारे के सारे फॉर्मूलाज आपके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि जिससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, चाहे वो Integration का हो चाहे वो डिफरेंशिएशन के हो, क्योंकि मेनली 15 टू 20 क्वेश्चन डेफिनेटली होते ही होते हैं जिसमें अलग अलग फॉर्मूलाज यूज होते हैं, है ना। तो Integration, ट्रिग्नोमेट्री का डिफरेंशिएशन Integration क्या होता है, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का क्या होता है, अलजेब्रा का क्या होता है, उन सब के बारे में बात भी करेंगे और मैं फॉर्मूला भी आपका डिस्क्रिप्शन के अंदर छोड़ दूंगा, so you can download from there. देखो सबसे पहला जो हमने करा, पावर आगे एक पावर कम। अब इसी रूल को आपने बार बार अप्लाई करना है, मेन डिफरेंशिएशन यही हमारा खत्म हो गया। कैसे, देखो थोड़ा थोड़ा लेवल आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। ईजी टू मॉडरेट लेवल के अंदर जा रहा हूँ मैं। सबसे पहले ईजी क्वेश्चन बता रहा हूँ, फिर धीरे धीरे क्या क्या हम यूज़ कर सकते हैं। देखो अगर आपके पास फंक्शन दे रखा है समथिंग ए एक्स प्लस, या मान लो एक सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में भी बात करते हैं, कोई फंक्शन सी दे रखा है और what is the meaning of c here, constant. अगर आपके पास कांस्टेंट फंक्शन कोई है तो डेफिनेटली उसका डिफरेंशिएशन जीरो होगा। अगर यहाँ टू है तो डिफरेंशिएशन जीरो, थ्री है तो डिफरेंशिएशन जीरो। इसका रीज़न भी है। इसका रीज़न क्या है, देखो मान लो डी बाई में डी एक्स ऑफ टू मुझे निकालना है तो मैंने बोल दिया जीरो। मैं ऐसे नहीं बोल रहा, इसका लॉजिक है। मान लो अगर टू पड़ा है, है ना, तो यहाँ पे x की पावर कितनी है, है ही नहीं, x तो प्रेजेंट ही नहीं है यहाँ पे, यानी कि जिसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना है। अगर प्रेजेंट ही नहीं है तो कहना है write x raise to power zero in multiplication लिख सकते हैं, because something raise to power zero is one also, also, ठीक है, ऑलवेज। तो x raise to power zero क्या हो गई, वन हो गई, वापस से टू आ जाएगा। आपका डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला क्या था, पावर आगे एक पावर कम। अच्छा अगर मैं x की पावर जीरो आगे ले आऊँ, ठीक है, टू तो पड़ा ही है, एक पावर कम कर दूँ जीरो माइनस वन, तो आंसर तो जीरो ही आ जाएगा। Zero multiply by something is zero. इसलिए कांस्टेंट का फंक्शन, कांस्टेंट फंक्शन का डेरिवेशन हमेशा क्या होता है, जीरो। उसके पीछे ये लॉजिक है। अब देखो धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आपका जो फॉर्मूला है, मैंने मान लो लिख दिया d by d x of a x plus b. What is the meaning of a x plus b? A कोई ऐसा नंबर पड़ा है, a is the coefficient of x and b is a constant number, तो ए एक्स का क्या हो जाएगा, ए, और बी का जीरो, तो आंसर कितना आ गया, ए। एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल से आपको अच्छे से क्लियर होगा, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। लॉजिक आपने सिर्फ एक ही माइंड में रखना है, पावर आगे एक पावर कम, बस। अब देखो ए एक्स प्लस बी है, तो मैंने एग्जाम्पल लिया टू एक्स प्लस में थ्री, ठीक है, टू एक्स का डिफ्रेंसिएशन टू, because power आगे एक पावर कम, एक्स की पावर वन है, पावर वन आगे करोगे, है ना, वन पावर आगे कर दिया, एक ही बात है, और एक पावर कम कर दो तो x raise to power one पहले ही था, आपने वन एक और कम कर दी तो वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो, और something raise to power zero one, ठीक है। तो यहाँ से आप बोल सकते हो four x, three x, seven x, कुछ मर्जी आ जाए, आगे का नंबर बच जाता है। और कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, जीरो, अभी हमने देखा, तो ऐसे इसका डिफ्रेंशिएशन हो गया। अब देखो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो डिफ्रेंशिएशन के अंदर आपको ध्यान रखनी है वो है चेन रूल। डिफ्रेंशिएशन हमेशा चेन रूल के अंदर अप्लाई होता है। कैसे, देखो d by d x of d by d x of a x plus b raise to power two, यहाँ एक्स स्क्वायर लगा देते हैं, थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेट करते हैं। इसका डिफ्रेंशिएशन कैसे करोगे, सबसे पहला लॉजिक हमारा पावर आगे, ऑब्वियस सी बात है, पावर आगे एक पावर कम, यानी कि a x square plus b की पावर वन। यहाँ तक नहीं छोड़ोगे, ये अभी तक सिर्फ पावर का डिफ्रेंशिएशन हुआ है, पावर आगे एक पावर कम, अभी अंदर वाले फंक्शन का होना बाकी है। इसको बोलते हैं चेन रूल, कि जैसे जैसे फंक्शन आते जाएंगे वैसे वैसे आप उनका डिफ्रेंशिएशन अप्लाई करते जाओगे। तो पावर आगे आ गई, एक पावर कम कर दी। ए एक्स स्क्वायर का क्या होगा, ध्यान से देखना, A x square, power तो आगे आ जाएगी, ए तो कांस्टेंट है, है ना, तो पावर आगे आ गई, एक पावर कम हो गई, प्लस बी तो कांस्टेंट है, उसका डिफरेंशिएशन जीरो, तो ये आंसर आ गया। एग्जाम्पल देखो, d by d x of two x square plus में थ्री की पावर टू। जो जो मैं वर्ड बोल रहा हूँ एक एक वर्ड आपने ध्यान से सुनना है ताकि Integration में कोई दिक्कत ना आए आपको। देखो पावर आ गई तो पावर आ गई, एक पावर कम, यानी कि two x square plus three, एक पावर कम हो गई जी, बिल्कुल सही है, है ना। अंदर वाले का differentiation two x square, power आगे, जैसी पावर आगे आएगी इस टू को फोर बना देगी, एक पावर कम यानी कि एक्स प्लस थ्री का डिफरेंशिएशन जीरो, तो इसका आंसर क्या आ गया, फोर टू ज़ा एट एक्स इंटू में दिस, तो ये आपके पास क्या हो गया, इसका डिफरेंशिएशन हो गया। इसको बोला जाता है चेन रूल, जो डेफिनेटली अप्लाई होता ही होता है। अब देखो फिफ्थ, अगर आपके पास कोई भी फंक्शन, अगर आपके पास कोई भी फंक्शन मल्टीप्लाई के अंदर आता है, देखो डिफरेंशिएशन ऑफ u into में v, ठीक है, u into में v का मतलब क्या है, u भी पहला फंक्शन है, v हमारे पास दूसरा फंक्शन है। फॉर एग्जाम्पल, और इसका फॉर्मूला लिख रहा हूं पहले मैं, देखो first function as it is, u as it is, v का derivation plus v as it is, u का डेरिवेशन। समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, एग्जाम्पल से करते हैं। D by d x of, मान लो मैंने लिख दिया x इंटू में x प्लस वन, ठीक है, आप चाहो तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके डिफरेंशिएशन कर दो, पर मैं u v फंक्शन की बात कर रहा हूँ। जैसे जैसे फंक्शन कॉम्प्लिकेट होंगे आपको धीरे धीरे पता चलेगा। U v का मतलब क्या है, u हमारा पहला फंक्शन है, x प्लस वन दूसरा फंक्शन है। मल्टीप्लाई में डेरिवेशन करने का मेथड क्या है, पहला फंक्शन एज इट इज रखो, मल्टीप्लाइड में दूसरे फंक्शन का डेरिवेशन, x प्लस वन का डेरिवेशन क्या होगा, वन ओनली, क्योंकि x का वन हो गया, वन का जीरो हो गया, plus x plus one as it is, पहले फंक्शन का डेरिवेशन, x का डेरिवेशन वन, तो आंसर मेरे पास एक्चुअल में क्या आ गया, x plus x plus one which is equal to two x plus one. तो ये डेरिवेशन करने का तरीका है अगर दो फंक्शन मल्टीप्लाई में आ जाते हैं। तो please pause the video to note it down, इसके आगे बारे में बात करते हैं, इस टॉपिक्स के आगे बात करते हैं। नाउ अब हमने पढ़ा कि दो अगर मल्टीप्लाई के अंदर फंक्शन दे रखे हैं तो उनका डेरिवेशन कैसे करते हैं। अब अगर फंक्शन आपके पास डिवाइड के अंदर दे रखे हैं, d by d x of u by v, एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको लग रहा होगा कि डिफरेंशिएशन हम क्यों पढ़ रहे हैं, ये डिफरेंशिएशन के वो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, वो बेसिक फॉर्मूलाज हैं जिनकी नीड आपको Integration में डेफिनेटली पड़ने वाली है। तो एक एक कॉन्सेप्ट को आपको स्ट्रॉन्ग करना है। देखो u बाई वी, आपके पास कोई भी फॉर्मूला दे रखा है, है ना, तो u बाई वी का आपके पास फॉर्मूला क्या होता है, नीचे वाला फंक्शन एज इट इज यानी कि v as it is, U का derivation minus u as it is, v का डेरिवेशन डिवाइड बाय में नीचे वाले फंक्शन का होल स्क्वायर, ठीक है। नीचे वाला फंक्शन एज इट इज, ऊपर वाले का डेरिवेशन माइनस ऊपर वाला एज इट इज, नीचे वाले का डेरिवेशन डिवाइड बाय नीचे वाले का स्क्वायर। कैसे, देखो एग्जाम्पल करते हैं। डी बाई डी एक्स, तो u बाई we कोई वही ले लेते हैं जो हमने you we के अंदर लिया था, x बाई में x प्लस वन, मैंने यही एग्जाम्पल ले लिया है ना। तो यहाँ पे फंक्शन दो डिवाइड के अंदर पड़े हैं, इनका डेरिवेशन क्या होगा, नीचे वाला function as it is, v as it is, ऊपर वाले का डेरिवेशन, x का डेरिवेशन क्या होता है वन माइनस ऊपर वाला function as it is, x plus one का डेरिवेशन, x का वन और वन का जीरो, तो वन प्लस में zero which is one, divide by में नीचे वाले का स्क्वायर, x प्लस वन का स्क्वायर। तो ये आंसर आ गया आपके पास x प्लस वन माइनस में x divide by x plus one. तो आंसर मेरे पास क्या आ गया, वन बाय में x प्लस वन। तो इस तरीके से ये वो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो डिफ्रेंसिएशन के अंदर, Integration के अंदर आपके पास यूज होंगे। सबसे पहला जो आपने ध्यान रखना है, थोड़ा सा रिकैप कर रहे हैं, पावर आगे एक पावर कम, this is the basic formula, है ना। बेसिक फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। किसी भी कांस्टेंट का डेरिवेशन क्या होता है, जीरो, ये सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है। किसी भी कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन जीरो, डेरिवेशन जीरो हो जाता है। और पावर आगे एक पावर कम ही हमारा जनरल सा रूल है। उसके बाद एक मेन इंपॉर्टेंट रूल, अगर something raise to power power पड़ी है, दैट मीन्स आप क्या करोगे, चेन रूल अप्लाई कर दोगे, है ना, चेन बाय चेन चलता रहेगा। उसके बाद आपको ध्यान रखना है, दो फंक्शन डिवाइड में आ जाए तो डेरिवेशन कैसे होना चाहिए, दो फंक्शन मल्टीप्लाई में आ जाए तो डेरिवेशन कैसे होना चाहिए। इससे रिलेटेड जितने भी फॉर्मूलाज हैं डेरिवेशन के, कि ट्रिग्नोमेट्री का डेरिवेशन क्या होता है, साइन का डेरिवेशन क्या होता है, जैसे साइन का डेरिवेशन कोज होता है, कोज का माइनस साइन होता है, ऐसे 15 टू 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं जिनका यूज़ आपको होने वाला है। वो मैं आपको स्क्रीन पे भी शो कर रहा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा, so you can download from there. अब हमारा जो मेन टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं, this is which is integration. So pause the video to note it down. Now integration के बारे में बात करते हैं। Integration आप बोल सकते हो कि डेरिवेशन का ही एंटी है, ये एक दूसरे को अपोज करते हैं, यानी कि डेरिवेशन का Integration कर दोगे तो वही आंसर आ जाएगा, Integration का डेरिवेशन कर दोगे वही आंसर आ जाएगा। एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूं मैं। सबसे पहले हम नोटेशन की बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन की नोटेशन मेरे पास क्या थी, d by d x of x square plus मान लो टू एक्स प्लस थ्री, ऐसा कुछ मैंने दे दिया, ठीक है। तो इसकी नोटेशन मेरे पास क्या थी, डी बाई में डी एक्स। अगर Integration की नोटेशन आपको देखनी है तो Integration की नोटेशन क्या होती है, x square plus two x plus three का मान लो मुझे Integration करना है तो यहाँ डी एक्स लग जाएगा और साथ में ये इंटीग्रल का हमारे पास साइन है कि इसका Integration मुझे करना है। फॉर्मूले के बारे में अभी बताता हूँ कि फॉर्मूला कैसे अप्लाई करोगे। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है ये एक दूसरे के एंटी होते हैं, प्रूफ भी मैं करूंगा, देखो कैसे। सबसे पहले जनरल फॉर्मूला, ठीक है, उसी जनरल फॉर्मूला के बारे में बात करते हैं जिस पे मैंने डिफ्रेंसिएशन के बारे में आपको बताया था, x raise to power n का डिफ्रेंसिएशन, वहाँ डी बाई डी एक्स लगा दिया था, यहाँ पे Integration का साइन साथ में d x. What is the meaning of d x? With respect to x we are doing the integration. Now वहाँ फॉर्मूला हमारे पास क्या था, पावर आगे एक पावर कम। मेनली आपका Integration है सिलेबस के अंदर, तो ध्यान रखना है, एक पावर ऐड कर दो, टू है तो थ्री, थ्री है तो फोर, फोर है तो फाइव, उसी पावर से डिवाइड कर दो। बट पावर ऐड कर दी, उसी पावर से डिवाइड कर दी, बट हर Integration के आंसर के अंदर एक वैल्यू लगेगी, that is सी। आप चाहे तो इसको ए लिखो, बी लिखो, सी लिखो, के लिखो, which is a constant number या कांस्टेंट फंक्शन। ऐसा होगा ही होगा। उसका रीज़न क्या है वो मैं बताता हूँ। देखो एग्जाम्पल के थ्रू ही कर रहे हैं। मैंने बोला मैं डिफ्रेंशिएशन या फिर Integration कर रहा हूँ। डिफ्रेंशिएशन हम यहाँ पे कर रहे हैं, मान लो d by d x of two x square plus three, मैं इसका Integration डिफ्रेंशिएशन करना चाह रहा हूँ। इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा? इसका डिफ्रेंशिएशन होगा पावर आगे आ गई, टू को फोर बना देगा, एक पावर कम हो गई, थ्री का डिफ्रेंशिएशन जीरो, आंसर क्या आ गया फोर एक्स। यहीं पे बात खत्म हो गई, यहीं पे डिफ्रेंशिएशन खत्म हो गया। बट अगर मैंने बोला कि एक दूसरे के एंटी हैं, तो डिफ्रेंशिएशन का जो आंसर आ रहा है उसका अगर मैं Integration कर दूं वापस से वही आना चाहिए, two x square plus three. मेरा लॉजिक क्या है कि डिफ्रेंशिएशन मैंने किसी फंक्शन का किया, मेरे पास कुछ आंसर आ गया, अब उस आंसर का अगर मैं Integration कर दूं तो वापस से यही क्वेश्चन आना चाहिए, क्योंकि मैंने बोला कि अपोज करते हैं, एक दूसरे के एंटी हैं। ट्राई करते हैं, देखो फोर एक्स किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है जी, डी एक्स के रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में। ध्यान से समझना, constant as it is, x power add कर दो, वन पावर है तो पावर क्या कर दी, टू कर दी, उसी पावर से डिवाइड कर दो। क्लियर? नाउ टू टू ज़ा फोर, आंसर क्या आ गया टू एक्स स्क्वायर। कुछ कमी रह गई, और वो क्या कमी रह गई, वो कमी है थ्री। वो कमी क्या है हमारे पास थ्री, कि वो जो कांस्टेंट हमारे पास पेंडिंग था डिफरेंशिएशन के अंदर, जिसका हमने डिफरेंशिएशन जीरो किया, वो तो खत्म हो गया, वो डिफरेंशिएशन तो खत्म हो गया। जब यहाँ पे जीरो आ गया तो हम उसका Integration कैसे करेंगे, उसका Integration तो हो ही नहीं सकता। तो इसलिए Integration करने के बाद एक नंबर ऐड हो जाता है या कांस्टेंट ऐड हो जाता है विच इज़ सी, और वो सी क्या रिप्रेजेंट करता है, जो नंबर लास्ट में पड़ा हो या ना पड़ा हो, है ना, पड़ा होगा तो उसका डिफरेंशिएशन जीरो था, तो Integration करने के बाद वो जो कांस्टेंट पेंडिंग था जिसका डिफरेंशिएशन जीरो हो चुका था, उसकी वजह से क्वेश्चन के अंदर सी लग जाता है। ये आपका सी का लॉजिक है। अब मान लो आप बोलोगे जी यहाँ पे तो थ्री हंड्रेड होगा, थ्री की बजाय थ्री हंड्रेड हो, तो फ़र्क क्या पड़ता है यार, थ्री हंड्रेड का डिफरेंशिएशन भी तो क्या होगा, जीरो होगा, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है फिर भी सी लगेगा, तो सी की वैल्यू थ्री हंड्रेड होगी, वहाँ सी की वैल्यू थ्री थी। बट अगर आप बोलो कि यहाँ पे कांस्टेंट है ही नहीं, यहाँ पे मान लो मैं बोल दूँ कि कांस्टेंट है ही नहीं, तो उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर क्या आएगा, वापस से टू एक्स स्क्वायर आ गया। आपने बोला पर यहाँ तो प्लस का सी लगा दिया, वहाँ पे तो अभी भी कांस्टेंट है नहीं, तो सी की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती क्या?
उधर कांस्टेंट की वैल्यू जीरो हो गई। तो ये आपका लॉजिक है सी लगाने का। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, मेनली आपको ये फॉर्मूला अपने माइंड में बिठा लेना है, ठीक है जी। पावर एक पावर आपने ऐड कर दी, उसी पावर से डिवाइड कर दिया प्लस में सी, ठीक है। चेन रूल यहाँ भी चलेगा, लेकिन चेन रूल यहाँ पे क्या चलेगा वो धीरे धीरे मैं बात करता हूँ हर क्वेश्चन के हिसाब से। मेन आपको ये फॉर्मूला ध्यान रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। Pause the video to note it down. देखो जैसे मैंने आपको बेसिक फॉर्मूला बताया Integration का, उसी बेस पे हम कुछ एक क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं जिसकी हेल्प से आप कोई भी क्वेश्चन का Integration निकाल सकते हो बहुत ही ईजिली। लेकिन उससे पहले मैं आपको स्क्रीन पे कुछ एक फॉर्मूला शो कर रहा हूँ, जिस फॉर्मूला के अंदर आपके पास गिवन होगा कि किस एल्जेब्रा फंक्शन का Integration का फॉर्मूला क्या है। जैसे मैंने आप, आपको एक्स का फॉर्मूला बताया, पावर आगे एक पावर कम कर दी। साइन का Integration क्या होगा, कोस आ जाए उसका Integration क्या होगा, एक्सपोनेंशियल यानी कि ई की पावर एक्स आ जाए उसका Integration क्या होगा, ठीक है, लॉगरिथम का फंक्शन आ जाए उसका Integration क्या होगा, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का Integration क्या होगा। जैसे मैंने आपको पहले बताया था डिफ्रेंशिएशन के अंदर भी पंद्रह बीस फॉर्मूलाज हैं जो अलग अलग फंक्शन पे आपको लर्न ही करने पड़ेंगे। ऐसे ही Integration के अंदर वो फिफ्टीन ट्वेंटी फॉर्मूलाज हैं जिनका Integration आपको लर्न करना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट डेफिनेटली सेम रहेगा, फॉर्मूलाज मैं डिस्क्रिप्शन में भी छोड़ रहा हूँ, आपने डिस्प्ले पे भी देख लिया। देखो क्वेश्चन समझने की कोशिश करना, अगर आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत आने वाली है, ठीक है। तो पॉज करो वीडियो को, वीडियो पॉज करके क्वेश्चन खुद से सोल्व करके देखो, देन प्ले करो कि आपका आंसर सही है या नहीं। सबसे बेस्ट मेथड है, ठीक है, सेल्फ स्टडी का। Now x cube plus three x plus four d x, with respect to x we have to find out the integration. Logic क्या है, पावर आगे एक पावर बढ़ानी है हमने, उसी पावर से डिवाइड करना है। तो एक्स क्यूब का क्या होगा, पावर ऐड कर दी, पावर से डिवाइड कर दिया। थ्री एक्स, थ्री तो कांस्टेंट है, एक्स की पावर ऐड कर दी, एक पावर ऐड कर दी, उसी पावर से डिवाइड कर दिया। फोर, यहाँ पे तो वेरिएबल ही नहीं है। जहां कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता था, यहाँ कांस्टेंट का Integration जीरो नहीं होगा। क्यों? इसके साथ एक्स लग जाएगा। लॉजिक, अगर यहाँ पे फोर है, मैंने बोला कोई वेरिएबल है ही नहीं, तो क्या मैं x raise to power zero नहीं लगा सकता? लगा सकते हैं। Integration का फॉर्मूला क्या है, पावर एक ऐड करो, उसी पावर से डिवाइड कर दो। तो जीरो में वन ऐड कर दो, उसी पावर से डिवाइड कर दो। दैट मीन्स एक और चीज़ क्लियर हो गई, कांस्टेंट आ जाएगा तो क्या कर दोगे, साथ में एक्स लगा दोगे, यानी कि जिसके रिस्पेक्ट में Integration हो रहा है। बट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी है विच इज सी, ठीक है, कांस्टेंट फंक्शन को मेंशन करना ही करना है। अब देखो फॉर्मूले में मैंने आपको बताया कि अलग अलग है ना फॉर्मूलाज होते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन को ध्यान से समझने की कोशिश करना। साइन का फॉर्मूला मैंने आपको गिवन दिया था डिस्प्ले पे, साइन का Integration होता है कोस विद नेगेटिव साइन, पर यहीं इसको नहीं छोड़ोगे। साइन टू एक्स का Integration हो गया माइनस का कोस टू एक्स, पर मैंने आपको क्यों बोला था कि Integration के अंदर डिफ्रेंसिएशन यूज होगा, बिकॉज यहाँ पे चेन रूल क्या चलता है, फंक्शन का Integration करने के बाद उस फंक्शन का डेरिवेशन डिवाइड में जाता है। ध्यान से सुनो, फंक्शन का Integration करने के बाद जो फंक्शन आपको दे रखा है उसका Integration करने के बाद चेन रूल के अकॉर्डिंग जो बाकी बचा हुआ फंक्शन रह जाएगा, है ना। डिफ्रेंशिएशन में हम क्या करते थे, मल्टीप्लाई करते रहते थे कि जैसे मान लो पावर आगे एक पावर कम, फिर अंदर वाले का डिफ्रेंशिएशन मल्टीप्लाई, यहाँ अंदर वाले का डिफ्रेंशिएशन डिवाइड में जाएगा। लॉजिक सुनो, करना Integration है लेकिन चेन रूल के अकॉर्डिंग अंदर वाले का डिफ्रेंशिएशन डिवाइड में जाएगा। साइन का Integration क्या हो गया, माइनस का कोस, अंदर वाला फंक्शन क्या है, टू एक्स पेंडिंग है, ध्यान से सुनना, टू एक्स पेंडिंग है, टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है टू, वो जाएगा डिवाइड में। फिर आपको लगेगा जी इस क्वेश्चन के अंदर तो मैंने बताया नहीं, क्यों नहीं बताया, क्योंकि इसके अंदर वन होगा। देखो पावर ऐड कर दी, उसी पावर से डिवाइड कर दिया, मैंने बोला कि चेन रूल लगनी चाहिए, अब अंदर एक्स का तो हुआ नहीं, एक्स का डिफ्रेंशिएशन डिवाइड करो, एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है वन होता है, मैंने करा ही नहीं। यहाँ पे क्या था, एक्स था, एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है वन होता है, मैंने डिवाइड करा ही नहीं, है ना। तो यहाँ पे क्या है, साइन टू एक्स का डिफरेंस Integration माइनस का कोस टू एक्स, फॉर्मूलाज आपने ध्यान रखने हैं, और टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन टू डिवाइड में चला गया। ऐसे ही कोस का डिफ्रेंशिएशन देखो आपके फॉर्मूलाज के अंदर जो मैंने स्क्रीन में गिवन दिए थे, साइन कोस का डिफ्रेंशिएशन होता है साइन, अंदर वाले का डेरिवेशन डिवाइड में Integration साइन होता है, और टू एक्स का डेरिवेशन डिवाइड कर दो, टू एक्स का डेरिवेशन टू। साथ में एक चीज़ पेंडिंग रह गई जो बहुत इंपॉर्टेंट आपने लगानी है, इसके बिना क्वेश्चन ही गलत है, कॉन्स्टेंट लगाना ही लगाना है, ठीक है। अगले वाले पे आ जाओ, एक्सपोनेंशियल का Integration देखो फॉर्मूला मैंने दे रखा है e raise to power three x का e raise to power three x. Exponential का Integration एक्सपोनेंशियल ही होता है और एक्सपोनेंशियल का डेरिवेशन भी एक्सपोनेंशियल होता है। फॉर्मूलाज फिर से बोल रहा हूँ, बिना लर्न किए ट्राई करने की कोशिश मत करना क्वेश्चंस। कुछ एक क्वेश्चंस जो आपने डेरिवेशन और Integration के ट्राई करने हैं वो भी मैं फाइल नीचे छोड़ दूंगा, तो आप अच्छे से सेल्फ स्टडी कर सकते हो। एक्सपोनेंशियल का Integration एक्सपोनेंशियल, पर अभी आप कहोगे थ्री एक्स रह गया जी, थ्री एक्स का डेरिवेशन नीचे जाएगा, डेरिवेशन क्या होगा थ्री, ठीक है। तीन चार मैंने इसलिए एग्जाम्पल लिया, आप किसी भी क्वेश्चन का निकाल पाओ। Minus as it is, two as it is, E x का Integration ई एक्स, एक्स का डेरिवेशन वन नीचे चला गया, कोई दिक्कत नहीं है। वन बाई एक्स का, वन बाई एक्स का Integration होता है लॉग एक्स, फॉर्मूला में आपको दिख जाएगा, प्लस में क्या लगाओगे सी। फॉर्मूला अगर आपको पता है तो कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आने वाली। नाउ यहां पे आप कहोगे जी पावर ऐड कर दो उसी पावर से, नहीं नहीं, Integration में ऐसा नहीं होता, इस पावर को सोल्व करोगे, सोल्व करो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो a square plus two x का whole square four x square plus two a b, two two ज़ा फोर एक्स क्यूब। आगे डिफ्रेंशिएशन खुद से करो, बाद में आंसर चेक करना, इसका खुद से करो, क्या साथ साथ मेरे साथ सुनते रहो, ठीक है। अपने माइंड के अंदर ही आंसर जनरेट करो जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ। पावर ऐड करो, क्या आएगा जी दिस, उसी पावर से डिवाइड। इसमें क्या होगा, पावर ऐड उसी पावर से डिवाइड, और इसमें power add four x cube, तो क्यूब के अंदर पावर ऐड कर दी उसी पावर से डिवाइड, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है दैट इज़ कांस्टेंट। इस तरीके से आप Integration करोगे किसी भी फंक्शन का। तो मैंने आपको बता दिया कि डेरिवेशन आपको कैसे करना है, Integration कैसे करना है, ये सब वो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं जो आपके एग्जाम में यूज़ हो सकते हैं। तो ये कुछ एक एग्जाम्पल्स है जिनके थ्रू आप Integration किसी भी क्वेश्चन का ईजिली निकाल सकते हो। बस एक चीज़ ही आपको ध्यान रखनी है कि फॉर्मूलाज हमें पता होना चाहिए। कि अगर आपको लगता है कि ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रही है आपके लिए तो please like this video and subscribe my channel, ताकि इसी तरह की वीडियोस मैं आपके सामने लेके आता रहूँ। तब तक के लिए good bye, have a good day.